वेल्कम फ्रेंड्स डेरिवेटिव चैप्टर के अंदर आज हम आगे का इंपोर्टन्ट कंसेट उस पर हम चर्चा करेंगे अब तब हमने डेरिवेटिव चैप्टर में दो कंसेट सीखे हैं सबसे पहला था डेरिवेटिव आप कमपोसिट फंक्शन फोर भी चैप्टर में देखा डेरिवेटिव सेट दिश्के बार हमने देखा डेरिवेटिव आप इन्वर्स फंक्शन थोरेंट इन अडर थर्ड पाल तर्ड फाल इस बार लॉगरिथमिक और सिएटाएट्स अड़िधू A Logarithmic differentiation खास करके डेरिवैटिव का जो प्रोसस या जो डेरिवैटिव हम फाइंड करते हैं ज опыт राइर आन से समय न सुन्स डेरिवैटिव जो हम फाइंड करते हैं उसको फाइंड करने से पहले हम लॉग इंट्रदूस करते हैं so in this concept in this type of concept we find derivative after introducing log you may say logarithms ड्यान से समझना है गुद्दा अब मैं थोड़ा इसको elaborate करने के महल में आ जाओंगा when you say कि हम derivative बाद में find करेंगे पहले हम उसको लॉग इंट्रदूस करेंगे तो इसका क्या मतलब है what is the purpose behind introducing log and then you have to find a derivative तो मेरा में मक्सट तो है derivative फाइंड करना तो हम क्यों काम बढ़ा रहे हैं हमारा लोग इंट्रदूस होने से काम बढ़ जाना है क्योंकि फिर हम उसके बाद derivative निकालेंगे तो क्यों निकालेंगे एक आपके दिमाग में प्रशन आएगा so we don't find derivative directly but we introduce log both sides in the given function that is y is equals to f of x then we simplify it and then we find its derivative क्या मैंने पूरा प्रोसीजर लिखा आपके सामने पहला तो मैंने बता दिया कि we don't find directly derivative ठीक है तो सर्ट क्या करना चाहिए और क्या करते हैं फिर हम तो direct derivative आप नहीं पसंद कर रहे हैं find करना then what to do तो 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 direct derivative नहीं फाइन करते हैं लेकिन उसमें पहले हम लोग इंट्रडिउस करते हैं दोनों साइड इंट्रडिउस लोग बोट साइड्स जो भी फंक्शन आपको दिया है यह इस तरह से अकेला फंक्शन दिया है तो यह हम कंसिडर कर लेते हैं let y is equal to यह तो basic बात है लेकिन हम पहले given function में दोनों साइड लोग का इस्तमाल करेंगे लोग इंट्रडिउस करने का मतलब क्या होता है students दोनों साइड लोग अप्लाइ करते हैं लोग इंट्रडिउस एक साइड ही नहीं होता सिरो इचोड़ बीडिकेबल फों इन बोग साइड वो लोग एपलाइ होने के बाद हम उसको simplify करेंगे simplify करना मतलब सुझा थोड़ा simple form में लेके आना उसके logarithm के concept से उसको solve करके उसको एक simple form में लेके आना और वो जब simple form में simplify हो जाए उस form में आ जाए उसके बाद उसका derivative निकालेंगे तो मैंने बोल दिया इसको simplify करना का मतलब किया उसको simple form में लाने का और एक बार उस simple form में आ जाएगा ने बच्चो तो उसका derivative है ना एकदम आसानी से निकल जाएगा तो अब आपको बात थोड़ा समझ में आना है कि logarithms introduce होने पे उस function को simplify करने का मौका मिलता है जिससे की वो function एक दम simple हो जाता है easy बन जाता है और फिर उस function का आप derivative आराम से आसानी से निकाल सकते हो तो logarithm नहीं apply किया उससे पहले क्या परिस्तिती थी तो कि original जो function आपको question में दिया था वो बहुत ही complications वाला रहेगा complicated रहेगा log use करने से log introduce करने से उसको simplify करने का एक मौका मिलता है जो हमारा complicated format में question दिया होगा जो वो log का इस्तमाल होने से logarithm introduce होने से simplify होने का मौका मिलेगा जिससे वो simple form में आ जाएगा और फिर आप उसका derivative आराम से निकाल सकते हैं तो हम इसको step wise elaborate करें कि हम करना क्या चाहेंगे step number one okay for the given function introduce log both sides step number two simplify it with the help of rules of logarithms अब आपके दिमाग में ही वो पहले प्रश्न चलता है कि जह सर्म लोग introduce करेंगे आपने बताया दोनों side ठीक है आपने बाद में यह जो बोला ना simplify करना तो हमें वो किस तरह से simplify करना है उसका idea दीजिए तो हम उसको simplify कर सकते हैं simplify करने के लिए logarithms के आपके सामने आपके पास रूल होने चाहिए तो यह मैंने लिख दिया है simplification is based on the rule of logarithms logarithms के कुछ rules है और पहले तो मैं आपको वो समझाऊँगा logarithms concept है क्या students यह हमने ऐसे तो 11 में चर्चा में लिया था जब भी कभी जबी 11 में सबसे पहली बार आपने logarithmic function अपने देखा था यह क्योंकि खास करके उसका उप्योग for example set relation function function में भी यह logarithmic function की बात आती है वहां तो मतलब शुरुवाती दौर पर आपको उसकी पहचान क्या है वो पता चलती है कि logarithm ऐसे थो भाई पहले कि उसमें लोग में logarithm का अलग dedicated chapter रखते थे पहले इन लोग ने सब यह निकाल डाला मेरे को समझ में नहीं आ रहा है इस तरह से इन लोग सिस्टम में चलना चाहते हैं स्टूडेंट्स को उसे मदद मिलती हो जो chapter निकाल के उन लोग क्या करेंगे मेरे को मालूम नहीं है मगर वो chapter से students को बरबर से help मिलती थी इस तरह की concept के अंदर जब आगे बढ़ते हो logarithmic function का जब यहां use होता है ना तभी student को पता चलना है कि उसका क्या importance बनता है और जब इसका use करने का वक्त आ रहा है तभी उसको हम पैचान रहे हैं कभी कैसी risk हो बलता है ना उल्टी गंगा बहरी है हमको concept पहले से पता होना चीए तब जाके हम यहां उसका comfortably use करने के लिए start कर से पहले तो हम लोग यह logarithmic chapter हो जाता था करके सब्सक्राइब को बराबर दिमाग में होता था फिर हम डेरिवीटिव के यह टाइप के अंदर हम लोग डायरेक्ली डेरिवीटिव की चर्चा शुरू करते थे अभी तो मुझे यह logarithmic function क्या है पहले वो समझाना है because you don't know because you haven't learned that chapter you haven't gone through that concept क्योंकि चैप्टर निकाल दिया है पागल लोग हाली concept आपको introduce करके आगे मुझे बढ़ जाना है अब यह ऐसी हालत है कि मुझे खाली यह यह logarithm की पूरी discussion में नहीं उतरना है मुझे हाली logarithm का आपको initial information देके या कुछ guidelines उस तरह से देके मुझे derivative के चर्चा में लोटके आना है मेरा मेरा मेन मुझे discussion का derivative है तो अब logarithm का अपना study जो रहेगा वो कितना में कराऊंगा जितना related रहेगा जितना जरूरी रहता है basic उतना में कराऊंगा पहले वो logarithm का पूरा chapter होता था इतना प्रेक्टिस करते थे उसे वो concept पूरा बैठता था दिमाग में कि इतने उसके questions भी होते थे solve इतने भी questions all होते थे तो उसके लिए उसके rules जो है logarithm के हम use करते रहते थे तो बार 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 question solve करने इसके लिए rules यूज करते रहेंगे तो अपने आप दिमाग में rules बैठ जाता है अब यहां तो rules आप पहली बार study करेंगे rules को पहली बार देखेंगे उसको use करने के लिए तो direct आपको derivative में आना है गजब की परिस्तिति है students की due to our system what we can say चलिए हम तो हमारे हिसाब से महिनत रखने का प्रेतन में रहने का जो है उसको phase करना है जो परिस्तिति उसके सामने अपने को बिढ़ना है कोई बात नहीं ज्यादा बोलने से कुछ होने वाला नहीं है we have to face this situation anyhow students घ्यान रखिए मैं आपको दीरे दीरे logarithms की गल्लियों में से निकालके डेरिवेटिव के रास्ते लेके आऊंगा चलिए तो मैंने क्या लेखा फ्रस्टे तो गिवन फंक्शन जो भी है उस फंक्शन में पहले तो आप इंट्रोड्यूस करें लॉग डोनों साइड तभी एक साइड नहीं होता तो यू हैब तो इंट्रोड्यूस लॉग बोट सा तर पर रूल्स के बाए में चर्चा करेंगे पहले खतम हो जाना तीमस हो ग्रूल्स यूद्स है जो बी म्यूत्ति um है करने से पूंक्शन जा ईजए बन जाएका अफ्टर सिंप्लिफिकेशन after having simplification that is given function will be reduced to the extent where derivative can be find very easily that is very easy manner in which you can find out the derivative main purpose derivative can be find in easy manner derivative can be find in easy manner okay okay starting function here since function given in the question in the question in the question the beginning question which cannot be not be not be differentiated in easy manner directly or sometimes it happens or or direct derivative is not possible what I do I do do I do I do I do I do I do I I do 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 see I do I do I do I do I do I सब्सक्राइब करना है तो अब मैं यह जो चर्चा कर रहा हूं मैंने लास्ट स्टेप की बात जो मैंने कम्प्लीट करनी है उसके साथ मैंने रीजन जोड़ा है जो मैंने लास्ट स्टेप में क्या लिखा तो कि आफ्टर हविंग सिंप्लिफिकेशन मतलब कि उसका सिंपल फॉर्म एक आ जाएगा जब आप लॉग के रूल्स एप्लाइ करोगे फंक्शन अग्दम ही कन्वीनियंट हो जाता है डेरिवेटिव निकालने के लायक बन जाता है डेरिवेटिव इमीडेटली उसका मिल जाता है तो हमारे लिए उससे बेटर क्या चीज़ हो सकते हो जब आप डेरिवेटिव आसानी से निकाल सकते हो बेस्ट फिंग पॉर यू तो कभी आप ऐसे आसानी से डेरिवेटिव निकाल पाओगे जबी उसको आप लॉग एप्लाइ करके उसको सिंप्लिफाइ करोगे तब और अब आपके मांंड में यह question है तो इसको यह कारण लिख दिया है यह लॉग ही इस्तिमाल करना है कि इसका कारण है लॉग उस्तिमाल करते है लोग क्यों जरूरी बनेगा हमाई इस्तमाल करना एक तो मैंने उपर बता दिया है डेरिटे लेने के प्रोसेस में हमको यह लोग इस्तमाल करना है ताकि फंक्शन इजी हो जाए यह कारण में यह लिखा है कि भाई वो जो डाइरेक है डेरिवेटिव जिसका हम निकाल नहीं सकते हैं यह एक कारण हुआ और दूसरा यह कारण हुआ कि function जो है वो इस तरह से एकदम complex तरी से दिया होता है difficult way से दिया होता है उसका derivative directly निकाल पाना बहुत ही complications create कर सकता है बहुत बड़े-बड़े steps आते हैं उस पूरी story से आपको बाहर निकलना हो easy तरीके से आपको जो derivative निकालना तो log पहले इस्तिमाल करके उस इंप्लेफाटर इसलिए मैंने लिखाया function sometimes which is given in the question which cannot be differentiated मतलब इसका derivative हम निकाल नहीं सकते easy ऐसे situation में आप log का इस्तिमाल करें और उसको simple form में लेके आएं और फिर आप उसका derivative find out करें यह पुरा मेरा concept आपके सामने मैंने introduce किया अब execution point of application किसी इसका करें उसके पहले इसमें किसी examples के उपर जाओ उससे पहले मैं logarithm की चर्चा करूंगा क्योंकि students derivative निकालने से पहले logarithm introduce करना जो है उसके बाद उसको simplify जो करना है by using the rules मैंने लिखा इदर rules of logarithms तो यह rules है ना यह आपको बहुत ही जरूरी रहता है समझना क्योंकि without that rule you can't simplify can't solve that particular given function जिसमें log आपने इस्तेमाल कि रहा है दोनों साइद log apply किया है तो derivative के तो stage last है derivative finally बाद में find किया जाएगा logarithms आप apply करोगे डोनों साइड introduce करके उसको solve करोगे simplify form में लाओगे फिर derivative निकालने की बारी आ रही है तो derivative तो last की बाद हो जाती है पहले हम log का इस्तमाल करना है logarithms का rules का use करना है तो पहले हम logarithm की चर्चा करेंगे and very importantly आपको students logarithms जैसा important topic इस प्रकार से हम logarithm function से आगे भी deal कर चुके है limits continuity में logarithms functions है logarithms के standard results है derivative itself we have solved log के basis पे log x का derivative आपको मालूम है उसमें फिर्स प्रिंसिपल हमने लास्ट येर देखा 11 में log का उस तरह से हम use करा है लेकिन students logarithms का ऐसे हमने जो use किया है न वह बहुत ऐसे आधा अधूरा आधा अधूरा लग रहा है तीकि विदावट चैप्टर किया हुआ students logarithms का पूरा चैप्टर होता था जिसमें पूरे concept हम detail में पढ़ाते थे और उसके related questions होल होता था तो student की दिमाग में बोर concept उस तरह से बैठा होता था कि कभी भी उसका यूस करना पड़े न तो student instantly उसको यूस कर सकते थे वो परिष्टिती अच्छी अमको एक ideal situation लगती थी right now we also hesitate sometimes to discuss some points because those points you have never come at came across due to the change in the syllabus pattern etc whatever you say but it is important थीक है हमको बार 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 याद आता है कि हमको आइडल situation दिखती है student के related हमारा प्रेत में यह रहता है कि हम student को best environment के हिसाब से study में involve कर सके best input मिलना चाहिए तब जाकि कुछ आगे का concept आगे के subject matter में involvement उस तरह से link बैठती है समझे आता है link बैठना मुदलब कि एक concept से दूसरे concept को यहाँ जो है ना connectivity है and that is very important and connectivity मिलेगी कैसे कि उसके लिए यह जो निकाल देते हैं लोग इस सब topics को उसे वो connectivity उल्टे की break हो जानी है fine कि तो हम आते हैं अभी कि लोगेरिजम के concept कि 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 इस दिए न रिए रिकुएर्ट इं रिपॉर्ट इंपॉर्टिंट इस्कुशन concept of logarithm Students कोई भी expression हम लिखते हैं जिस तरह का suppose example के तोर पे for example a raise to x is equal to m अभी रहां समगते जाएए यह जो मैं concept logarithm ही समने लोग को introduce कर रहा हूं उसको किस तरह से मां इंटरपेट करते हैं first of all this is in front of you a respect is equal to m this is called as exponential form जा बोलते स्वोर्ण exponential form see a raise to x a raise to x इसमें a जो है वो बेज में है और वो जो है वो constant है m जो है वो right hand side में भी constant है और उपर का जो x है वो है variable और इसी के लिए हम exponential function को भी represent करते है exponential function that is a raise to x जिसके अंदर बेज में number है और power में variable power में variable है x बेज में number है कोई value constant that is a अब यहां यह meaning क्या बनता है a raise to x is equal to m का तो कोई एक ऐसा number है जिसका power x होगा मतलब x की जगा पर कुछ value होगी जो value मुझे मालूम नहीं x अभी तो variable है हो तो a raise to x a के power में something that something should be there right now we don't know we have represented as x तो a raise to जो भी होगा हो x it should give me answer m अभी मालूम नहीं पूरे का understanding तो कि a कोई number है ऐसा कुछ है fix जिसके power में x कुछ number उसका होना है अभी मालूम नहीं है वो x power के तोर पर चुक्या होगा मगर जो भी होगा वो उसका आपको answer मिलेगा right hand side as m यह है exponential point अब students उपर का identification जो मैंने लिखा होगा ज्यान रखना यह base में है एक्स variable है जो power में है यह variable जो है उसका position क्या हो गया power और यह में से index और right hand side में जो है m जो constant है तो अब हम इसका logarithmic form then logarithmic form can be written as यह तो होगा exponential form अभी हम उसका logarithmic form लिख रहे हैं तो जो है इसको लिखा जाएगा log m to the base a is equal to x क्योंकि अब हमको जानने की कोशिश करनी है वो x की value क्या होगी तो जो exponential form में जब वो था तब ही वो x जो है वो पावर में था और हमको वो पावर में जो variable x है वहां पे उसकी position के कारण वो format में रहके उसमें x की value ढूंडनी complication create कर रहा था किकि वो x पावर में है and due to that हम उसका x का value निकालना हमारे लिए difficult हो जाना है so as the logarithmic concept logarithms का इस्तमाद यह उसका advantage में आप से डिसका करने का मुझे मुझे मुखा मिल रहा है so due to logarithms this concept we can bring like this कि हमने log का form में यह इसको लेके लिखा है तो उसके कारण अब हम x का value निकाल पाना वो आसान हो जाता है this is what actual introduction to logarithms real term में मैं example दूंगा यहां पर मैंने चर्चा जो दिया है वो general form में है specific terms लेके मैं specific particular example में देखे आप से बात करूँगा अच्छा पहले इसका conversion जो हुआ है इसके थोड़े कुछ मुझे points बिसक्स करने हैं तो यहां जो a था exponential form में देखो यहां जो a था वो तो base में base की position में है और अब जहां हमने logarithmic form जो लिखा है इसको कैसे read किया जाता है log m to the base a is equal to x how to read how to pronounce log m to the base a is equal to x तो अब आप देखो मैंने जो बोला log m to the base चांद ध्यान में रखो to the base a इसका मतलब a की position बले मैंने यह नीचे लिखी है वो log क्या लिखने का अपना एक format है log में base जो है वो इधर नीचे लिखा जाता इस तरह से लेकिन एक बात common सी आप ध्यान में ले लो क्यों exponential form में जब था तब ही वो a base में ही था और यहां पर भी a जो है वो base में ही है दिखने में उसकी position बले अलग हो लेकिन उसका उसकी जो पहचान है उसकी जो identity है और अब देख लो राइटन सेट में अपके लाइक्स बच गया जिसकी वैल्यू हम धूनने को उपर प्रहत ना कर रहे थे जो पावर में था एक्स और वह हमारे लिए डिफिकल बन रहा था निकालना उसकी वैल्यू दूनना उस तरह से लोगरिद्मिक नेचर में आ गया व हो पॉर्मेट में आ गया हो तो एक्स अपने आप अलग होने पे उसका एक्स का वैल्यू आप दून सब्सक्राइब है मैं एक एक्जाम्पल लेता हूं स्पेसिफिक जैसे स्टून्ड सापको मालूम है कि पोर रेस तू टू करेंगे तूम को सिक्स्टी मिलेगा अबरिवन जिसमे कि अब हम लोगर्थमिक फॉम में टो केसे लगे गई भी तूम केसे बिके काली लोग 16 दो लोग 16 दो बेस 4 is equal to 2 log 16 to the base 4 is equal to 2 यह हो गया logarithmic में उसका conversion दोनों का meaning same खली form अलग खलग दिख रहा है यह exponential form में है यह logarithmic form में है समझ में आरे सुर्ण पूजिशन देखो सब कहा कहा घूम देया पूरा यह हो गया logarithmic form अब without wasting time I am going for the subsequent point next point उसके आधार पे हम दूसरे पॉइंट आगे बढ़ते हैं जो भी बहुत important discussion रहेगा natural logarithms and common logarithms natural logarithms इसको बोलते हैं जिसके बेज में having base E और common logarithms इसको बोलते हैं having base 10 त्याम लग ना base having E is natural natural logarithms and base having 10 is common logarithms जिसमे हैं कि बेज 10 के रिलेटेड आपने आपने शायद logarithms के टेबल आइड दोंट तिंग आपने देखा हो में भी कभी नजर में पढ़ गया हो इदर अभी तो उन लोग टेक्स्ट्बूक के पीछे भी देना नहीं है तो पहले भी नहीं देते थे चैप्र होता था तो भी अहां उसके पूरे लॉग के वैल्यू बने हुए रहते हैं कि लोगकी में तो कॉंशे वेल्यू रहते हैं बेसक्टान को अन्छीडर करके उसका हम सुस्ट खांर करते थे लॉग टेबल के रिलेटेड़ और पहले तो उसके कोश्चन समझो सब्सक्राइब समझते कि हाव टू फाइंड आउट लॉग एंटी लॉग एक्सेटरा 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 वो तो पूरा चैप्टर ही निकाल दे डिस्केशन ही नहीं रहे हा गड़ी-गड़ी वो बात मेरी आ जाएगी तुमको कि मैं रिपीट करते रहोंगा जिए जितने भी कंसर्व हम पढ़ा रहा हो मैं अभी ना उसको मियाज करते हैं एल्टीमेटली कि हम वो उसको पूरा एक डेडिकेटर वेसिंग चैप्टर के अंदर पढ़ाते थे खेर और अभी हमको उसका पूरा इसको बोलते ना कि वह वो ट्रेलर जैसा दिखा के खतम करना है तो पूरा पिक्चर देखें और सिर्फ ट्रेलर देखेंगे फरक तो पढ़ता है कि नहीं ट्रेलर देखेंगे जितना खुश होंगे पिक्चर देखेंगे उतना खुश ज्यादा होंगे ना इस तरह से खाली आपको मुझे हाइलाइट्स करनी है दिखाना एक खाली कंसेप्ट को उपर उपर से उसमें मजा कम हो जाती है बच्चो लेकिन हमारे को कुछ नहीं है तो करना पड़ेगा अब आपको पाता चल गया है कि लॉप का यूज कैसा है नहीं यह derivative अंदर logarithms का क्या चर्चा कर रहे हैं, क्यों कर रहे हैं, यह किसी के दिमाग में अभी चलेगा नहीं, यह point, क्योंकि आपको पता चल गया है कि यह log का use कैसा है, क्यों है, और यह हमको क्यों अभी study करना पड़ेगा, because of that, derivative हमको जो find out करना हुआ है, उसके आधार पे यह चर्चा हमको ने continuation में ली है, and so very important discussion, we are doing it, that you must understand and need to create an impact in your mind, because this is helpful, so अब मैंने दो तरीक के लोगरिद्म से आपके सामने खाली बोलना है था, यह दो तरीके के लोगरिद्म, इसका क्या अप्रोच है हमारा ज्यान रखो, तो कि जिनका base में 10 होता है, उसका तो एक table value अलग से बना हुआ है, इसको हम log table बोलते हैं, और वो base 10 को लेके बनाया हुआ है, और जब कब, base में कुछ नहीं दिया है, यहाँ पर आपको लिखने के लिए हम इस तरह से बता सकते हैं, एक्जाम्पल के एक तोर पे log किसी कभी आप ले रहे हो, उसके base में 10 है, और यहाँ पर आप बताना चाहो, तो कोई भी value का आप log लेते हैं, उसके base में e है, देखो यह base में 10 होना और base में e होना, दोनों को हम बोलते हैं, 10 जो base में रहेगा उसको बोलते हैं common logarithms, और जो e है base में उसको हम बोलते हैं natural logarithms, और एक खास important note, take down, important note to understand, if base is not given, then we must consider base as he, that's cool and final, जो भी हमारे को, समझो कभी कोई base में कुछ नहीं दिया है, समझो खाली, ऐसे for the log x, तो base में कुछ नहीं होने पे, हमको क्या consider करना है, nothing is there in the base, consider e, समझा रहा है, यहां मैंने यह और एक और पॉइंट, natural logarithms और common logarithms आपके सामने, मैंने highlight यह है, now, very important point, next I am going to take, that is, about rules, take down next part, rules of logarithms, and after completing this, we will come back to the derivative part, which is our main and important discussion of this chapter, so, rules of logarithms, त्यान लीजे, सबसे पहला, जो rule है, आपको त्यान में लेना है, इसको हम law भी बोलते हैं, लोस of logarithms, लोस of logarithms, very first, take down, लोग M इंटो N, इसको मैंने bracket में इसमे लिए भी आपके दोनो, अपक दुसरे से, multiplication के process में है, तुदे बेज ए, can be written as log m to the base a plus log n to the base a friends तभी भी log के साथ दो या तो दो से ज्यादा terms product में है देखो product इंदर सेंस यह multiplication है न दूनों m और n that product that multiplication जरूरी दो ही हो दो से ज्यादा भी हो सकते हैं तो आप उसको अलग अलग लिख सकते हैं in terms of addition तो plus का sign आया है देख लो और तो और जब आप अलग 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 लिख रहे हो तो जब भी आप उसको अलग अलग लिखेंगे सब का base a ही रहेगा क्योंकि जब log m into n था एक साथ तभी उसका base a ही था तो सब अलग अलग होंगे तभी उसके base a ही रहेंगे यह एक्चूली रूल जो आया है न यह जो रूल आया है न वह कौन से रूल में से आया है मरूम है इंडाइस के आपके रूल को आप याद करो इंडाइस के रूल को आप याद करेंगे आपको पहला का ने आपके सामने लोगिर्थम का पहला वाला रूल लिखाया है आया है यह आपको समझना हो तो you can understand यह रूल जो है a raise to m into a raise to n can be written as a raise to m plus n यह कुछ indices के basic बाते हैं ना जिसको हम logarithm के platform पर लेकर आते हैं तब जाके वो logarithm का रूल बना हुए regular students तो एक बात थ्यान रखो logarithm का concept अपने जगा पर है और इसके जो रूल्स है वो रूल्स को develop किये हुए है इस इंडाइस इस रूल्स फोड़ा को यह अंडेस्टेंडिंग लेना इस तरह से अच्छा भी लगेगा क्योंकि आपने अंडेस्टेंडिंग में इंडाइस इसके रूल्स तो पड़े हुए ना आपके दिमाग में ही वो कि a raise to m और a raise to n दोनों एक दूसे मुल्टिप्लिकेशन में है और तो बेज में a same है a base में a same है बोला मैं तो यहां log m into n जो दिया है उसके base में a अकेला base में same है आती है वो sense वो सेम भाशा तो अलग-अलग हो जाएं तो भाई यह उस तरह से addition के relation में जाता है तो यह रादे को इसका भी addition के relation में यह point मेरा आ चुका है पावर में m plus n addition हो गया चलिए students इसी तरह से अब मेरे मैंना कोई indices का रूल का base बताया तो आपको अभी लगे के सर यह खली अकेला थोड़ी indices का रूल है जुसरे भी तो indices के रूल है तो उसके उपर से और logarithm के और तो रूल जो है वो बनते जाएंगे बात सही है आपकी since this rules of logarithms are connected with the law of indices अब देख लो कि एक ही आपको formula का मैंने connectivity बताया आपको लगे कि सरा और आगे के indices के रूल के आधार पे logarithm के और जो रूल बनने है बट अबियस उसमें से ही बनने है चलिए second मैं आपसे logarithm का रूल लिखों उससे पहले मैं यह जो indices का रूल मैं इस्तिमाल करने वाला हूं वह आप मुझे बताए नेक्स्ट वाला क्या होना है पहला वाला प्रोड़क्ट का रोजदा दूसरा कोशन रूल है आपको मालूम होना चाहिए जैसे a raised to m upon a raised to n लिखते हैं तो जिसका बेज सेम है तो उसके बेज को आप एक सेम कमन पकड़ के उसके पावर का सब्ट्रैक्शन करेंगे यह आप लिखते हैंगी ने लिखते हैं लिखते हैं लिखते हैं तूरेंस लिखते हैं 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 यहां M और N दोनो कुशंट में हैं, डिवीशन के हैं, रिलेशन में हैं, तो वहां प्लस हुआ, यहां माइनस हुआ, लोग M अपोन N is equal to log M minus log N, बेज में जो हो, वो commonly रखेंगी, A है तो A सब में, B होता तो सब में B, Students, third rule के मैं आता हूँ, logarithms के, और यह तीसरा rule हम यूज कर रहे हैं, that is, very important, log M raised to N, बेज में ज्यान रखना, यह M के पावर में है N, Then, this N will appear in the base, नीचे आ जाएगा, log के पीछे multiplication में, तो कैसे दिखेगा, N into log M to the base, बेज़े, Student, यह power N जो है न, वो किसका है, सिर्फ M का है, सिर्फ M का, इसने मैंने bracket खास बताया, यह गल्ती से कोई ऐसा मत मान लेना, Log M, whole raise to N, ऐसा 9, इसमें और इसमें आपको फरक दिखता है कि नहीं, जो मैं बात कर रहा हूँ, मैं इसकी बात कर रहा हूँ, उसका पूरा आप बराबर से बात समझ लीजिए, This is not to be treated, कभी student इस तरह से समझ लेते हैं, यह इस तरह से understanding लेने शुरू करते हैं, whole power नहीं है, log M का whole power N नहीं है, N जो power है, वो खाली M का है, M, M, मैं point out जादा ही, इसलिए जान रुचके भी कर रहा हूँ, ताकि यह जो कुछ misconception कभी धीरे-धीरे develop हो जाते हैं, या कभी गल्पी से ही लिए आपको remind करना चाहिए, यह जो मैं discussion रख रहा हूँ, तब ही ECP के आदार पे यह law का result लागू होता है, यह हिसाब मत पकड़ना, पूरे का whole power नहीं है, N जो power में है वो सिर्फ M के ऊपर है, ठीक है, this is also much important rule, और मैं आगे बढ़ता हूँ, फोर्थ रूल पे आता हूँ, and this particular fourth rule, I am showing it like this, log M to the base N, इस तरह से समझो है, तो इसको हम लिखेंगे, log M upon log N, यह बात ब्यान रखना, यह दूसरी बात ब्यान रखो, कि यह जो पहले तो रूल जो हम इसको बोलते हैं, इसको हम बोलते हैं, change the base rule, क्या बोलते हैं, change the base rule, अब सुनो, और एक बात इसमें अधूर ही है, मैं जान बूझ के उन्हें लिखा नहीं है, अब मेरा discussion में आता हूँ, log M to the base N है, तो मैंने पहले लिखा numerator में log M, और फिर दूसरे में denominator में लिखा log M, अब आप बोलो कि sir log, जो भी आपने लिखा numerator, denominator, log M upon log M, तो बेस में क्या रहेगा, तो कि बेस में कुछ ही नहीं रहा, लेकिन दिखाने के लिए कुछ base रहेगा भी तो common रहेगा, that is going to be A, just I am showing right now A, you may write B, B, मगर हा, जो भी आप लिखोगे, वो सेम लिखना है, उपर भी base में A है, तो नीचे भी base में A ही होना चाहिए, Are you getting, इसको बहुते है, चेंग the base rule, चेंग the base rule का और एक प्रमेट में दिखा देता हूं, Same, log M to the base N, we can write as 1 upon, 1 upon log N to the base M, ये क्या जादू हो गया? This is also, we called as change the base rule, 1 upon में ले लिया, तो वो जो log M to the base N है, वो उल्टा हो जाएगा, log N to the base M हो जाएगा, Are you getting, so these two rules are related to change the base rule, very importantly, next rule, I am specifying, That is, log A raised to X to the base A, This rule, ये directly हम X लिखते हैं, अब directly X लिखने के पीछे का logic क्या है, पहले समझ लो, ये जो मैंने, लिखा है, log A raised to X to the base A, सबसे पहले तो आप ये rule पे concentrate करो, 3rd, log M raised to N to the base A, उसी के जैसा ही दिखता है, log A raised to X to the base A, खाली फराग ये हैं, कि मैंने log A लिया है, उदर log M है, उसके पावर में N था, इसके पावर में X है, बेज में A है मैंने, तो पहले तो 3rd rule apply करते हैं, पहले तो मैं 3rd rule apply करते हैं, 3rd rule में क्या था, तो वो जो N है न, वो नीचे आ जाता है, बेज में, आ गया था न, देखो, वो ऐसी तरह से, यहां पर जो X है न, वो X बेज में आ जाएगा, X log A to the base A, अब मुझे वापस एक दूसरी बात पर आना है, यहां यह जो इंडिकेट कर रहा है, log A to the base A, यह और एक नया रूल बनने के लिए तयार हो रहा है, मतलब मैं 6th rule में, 6th rule के साथ साथ, यह और एक नया रूल उसके अंदर से निकाल के आपके सामने बता रहा हूँ, तो जब कभी log A और उसके base में भी वही A है, मतलब कोई same value होनी है, तो तब इसका आंसर बनना है 1, यह रूल कहां से आया है, मालूम इंडाइस इसके कुन से रूल से आया है, that is, पहले तो मैं इसका रूल स्पेसिपाइ करता है, यह और एक रूल निकल गया है, log A to the base A is equal to 1, पहले यह समझ लिए आपने, और यह रूल कहां से आया है, तो कि इसका exponential form में मैं आपको लेके जाओ, तो आपको समझेगा कि यह logarithm का रूल जो बना, क्योंकि always, उपर हमने देखा ना, यह exponential form में, हमने उसके indices के रूल को base में लेके, इससे हमने जो understanding लिए है, उसी को हम logarithm के रूल में convert करके लिए हैं, So, same way say, if you expand, if you see the exponential version of this rule, then this rule, you can write like, यह किसी के भी पावर में वन हो, तो क्या आता है? किसी के भी पावर में वन हो, किसी के भी पावर में वन हो, तो सेम आपसर है, यह है, exponential form, और उसी का यह हो गया, logarithmic form, एक काम करने भाई, मैं इसका रूल अलग से, नंबर देके लिखना चाहूंगा, और इसको मैं देऊंगा, नंबर 7, उससे पहले मुझे लिखने की इच्छा है, नंबर 6, जो log A to the base is equal to 1, इसकी understanding किसरे आई है, तो कि from indices rule, from indices rule, A raise to 1 is equal to A, भाई जी, इसमें आप logarithm में convert करके ले लो, ए आपको देखो, मैंने logarithm का जो उदाहरण आपके समने पेश किया था, यह देखना, उसमें मैंने के एग्जामपल लिया था, तुम्हार समने, यह देख, मैं प्रिविएस पेश पेश पे आज चुका हूँ, आपने लिखाई है, 4 raise to 2 is equal to 60, convert in logarithmic form, log 16 to the base 4 is equal to 2, अच्छा मैं उल्टा बोलू, log 16 to the base 4 को, exponential form में convert करके बता, तो लिखेगा, 4 raise to 2 is equal to 60, कैसे, तो कि यह 4 जो ना, बेस में से, यहां से निकल के सामने चला जाएगा, और तुको बोलेगा, मेरे उपकर आजा, पावर में, 4, यहां से निकल के, राइटें सेड़ गया, आपोजिट सेड़ गया है, और तुको बोलेगा, तु मेरे माथे पर आजा, पावर में आजा, तो 4 raise to 2 हो गया है, देख, और यहां लोग निकल जाएगा, मतलब 16 खाली बचेगा, आए ले, तो जब हम उल्टा करते हैं, उल्टा मतलब लोगरिदमिक form में से, आएंगे तो आपका लोग निकल जाएगा, और जब हम एक्षपोनेंशल में से, लोगरिदमिक form में आएँगे, लोग लग जाएगा, ऐस्पोनेंशल टौ लोगरिदमिक लोगरिदमिक टू एक्सपोनेंशल, यह बाशा से आप आगे बढ़ो यह उदारणपी में आता हूं अपस यह ले यह लोग लागू कर ले इस राइट हैं साइड में लोग लग गया लोग एक पीछे और यह जो है वेज में चले जाएगा यह और रहेगा यह वन बचा हुआ यह देख लो वन पया मालूम पड़ता है और इसी वर्जय से जब यह मैं सातों आ रूल आपको एक्स्प्लेंद कर रहा हूं ध्यान में लीजए यह तीसरा रूल भी एक्स्प्लेंद किया दोबारा क्यूकि साथ रूल में थीसरा रूल लागू किया तब जाके वह एक्स नीचे आया अभी जा गया वन इंटू एक्स खाली एक्स आ गया देख लें भाई तो ऐसे मैं बोलो ना तो साथ वे रूल की जरुवत नहीं है क्यों थर्ड रूल तुमने जाना ही है और थर्ड रूल में से यह बाद में मैंने सीख तुमने को एक्स्प्रेंट किया उसको ही ध्यान रखो तो साथ साथ वारूल आटोमेटिकली कवर होना ही होना है बहुत ही इंपोर्टन्ट डिसकेशन में बता रहा हूं जो लोगेर्जम के रूल्स के आदार पर हम आगे बढ़ रहे हैं ताकि हमको यह पता चले कि इसका क्या इंपोर्टन्स होना है और इसका यूज़ डेरिवेटिव के लिए यह जो कंसेप्ट के अंदर में जो दिखाना है लोगेर्जमिक डिफ्रेंसियेशन के बेजिस पे वो आपका पूरा जो कंसेप्ट है वो आप इजीली सीख सकोगे जो यह रूल्स लोगेर्जम के आपने बराबर समझ लिये हैं उसको कैसे एपलाई करना है उसको आप ने अंडेस्टेंडिंग ले लिया है ना तो आपको वो डेरिविट्व का कोश्चिन करने में कभी दिक्कत नहीं आनी है तो यह जो मैंने कुछ डिसकेशन रखा और इंपोर्टन्ट रिजल्ट में आपके सामने डिसकस करता हूं लोगेर्जम के रूल्स के अंदर ही यह य point I would like to discuss here कभी भी लॉग वन तो अनी बेस जो है बेस में कुछ भी हो खस मैने इसमें लिखा है लोग वन बेस में कुछ भी हो with any base is always going to be 0. Hence, log 1 with any base is going to be 0. क्यों इंडाइस इसके रूल के अधार पर जो मैं दिसक्शन करूं anything raised to 0 कि किसमें से आया है from anything raised to 0 let me take anything any base any base का मतलब मैंने यहां लेना है यह चलो यह लिख देता हूं कुछ भी मैंने बेस लेना है मैंने लिख दिया मैंने लिख दिया मैंने लिखा और उपर जो पावर में है वह अंसर बनेगा यह लोगर्गमिक फॉर्म आ गया कि आपको ने अभी देख लिया है आपने समझ लिये है कि exponential पॉर्म में से लगर्गमिक फॉर्म में कैसे करने का और लॉगर्गर्गमिक फॉर्म में इस Hispanisch फॉर्म में कैसे करने का कि शुबह खाली रूल एक्स्प्लेंड नहीं कर रहा हूं रूल का ओरिजिनली कहां से उसका ओरिजिन है वो भी थोड़ा ना थोड़ा मैं इंडैसे जुरूल के बेजिस पर आपसे डिस्करिंग लेता हूं क्या ताकि आपको ये लोगरिद्मिक कंसेप्ट उसके ही रेलेटेड है ये पता चले और आप इसलिए उसके अंडेस्टेंडिंग ले सको कि रूल और ये रूल की आपको जरूद पढ़ने वाली है जबी आप लॉगरिद्मिक डिफ्रेंसेशन में लॉग लेके पहले आप उसको सिंप्लिफाइ करोगी तो ये सिंप्लिफाइ करने के लिए इस्ताब से तुमको रूल की जरूद पढ़ेगी वेरी मच इंपॉर्टेंट और जबी यूज होगा तभी आपको रिलाज होगा नहीं है रूल का कहा है हमने बात समझा है वो देखो अभी ही वो रूल को हम इस्तमाल कर पा रहे है तो भी दैट हम आगे बढ़ते हुए कुछ मुद्दे जो है अब रिलेटेट टू दर कॉस that we will see in the next session till that please repeat this part thank you friends